इंतहा हो गई इंतजार की, लेकिन इंतजार की घड़ी खत्म हो चुकी है। Hello my dear students, welcome to science and fun class 10th। कैसे हो मेरे प्यारे प्यारे चुनमुनुस? तो आप लोगों का वेट अब ओवर हो चुका है, सभी लोगों का वेट अब ओवर हो चुका है। तो CBSE की date sheet आ गई है बच्चों, and now it's time for do और डाई। यस, बहुत ही ज्यादा क्रूशियल टाइम अब से स्टार्ट हो रहा है। वैसे तो स्टार्ट हो ही चुका था, हम ऑलरेडी आप लोगों को इतने सारे बेहतरीन से भी बेहतरीन सेशंस प्रोवाइड कर ही रहे थे। आप लोगों की लगातार लाइव सेशंस हुई जा रही थी, पीवाईक्यूज के सेशन, सैंपल पेपर के सेशंस, उसके बाद अभी जो ऑनगोइंग सेशन चल रहा है, आप लोगों की सीरीज चल रही है जिसमें हम फुल थ्योरी और क्वेश्चंस उसके रिवाइज करवा रहे हैं, चैप्टर वाइज, सब्जेक्ट वाइज, वो सब कुछ तो चल ही रहा था। लेकिन एक होता है ना कि मन में एक, एक चीज का बस वेट होता है कि वो चीज बस हो जाए ना, फिर हम लोग फुल ऑन तैयारी करना शुरू करेंगे, तो वो वेट भी खत्म हो गया बच्चों। और अब वो टाइम आ चुका है जब आप लोगों को अपने आप को रगड़ देना है, बिल्कुल मतलब ग्राइंड कर देना है, सारा जूस निकाल देना है निचोड़ के अपने दिमाग का, और हर एक जूस के बूंद से आप लोगों को अपनी फ्यूचर लिख देनी है। पता नहीं मैं क्या बोल रही हूँ, लेकिन जो भी बोल रही हूँ I hope कि आप तक पहुंच रही है वो बात। एंड now बच्चों, ये बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट टाइम आ चुका है जब आप लोगों को स्टार्ट कर देनी है आप लोगों की कड़ी मेहनत। जो बच्चे साल भर से थोड़ा बहुत एंजॉयमेंट वाले फेज में थे, दुर्गा पूजा हो गया, दिवाली हो गया, क्रिसमस आने वाला है एंड बहुत सारे फेस्टिवल्स अभी भी हैं और हो चुके हैं, थोड़े से एंजॉयबल मूड में हैं एंड दिमाग इधर उधर डिस्ट्रैक्ट हो रहा है। देखो बच्चों, अब जो टाइम आ गया ना, अब इस टाइम पे ही आप लोगों का इधर और उधर जो भी होना है, या तो आप इधर आओगे या तो आप उधर आओगे, मिडिल पे तो नहीं रह पाओगे, वो चीज डिसाइड होगा। अब या तो आपका रिजल्ट आपको बता देगा कि आपने साल भर कितनी पढ़ाई की है, और आ-, या तो आपका रिजल्ट बता देगा कि आपने साल भर कितनी मस्ती की और आपने टेकन फॉर ग्रांटेड कैसे लिया है अपने पढ़ाई को। लेकिन मैं ये चीज होने नहीं दूंगी, हम सारे टीचर्स एसएनएफ के ये चीज तो नहीं होने देंगे, ये हमारा वादा है। तो अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि जिन बच्चों ने साल भर पढ़ाई नहीं की होगी या पढ़ा भी है तो उतनी सीरियसनेस के साथ नहीं पढ़ा है, अब आप लोगों को क्या करना चाहिए कि इस दो महीने के अंदर, ढाई महीने के अंदर तोड़ के रख दो सारे exam, सारे रिकॉर्ड, सब कुछ तोड़ के रख दो, अपने आप को भी तोड़ दो, लेकिन कुछ भी करके exam का जो वो रिजल्ट आएगा ना, जब अप्रैल में या फिर मई में आपका वो रिजल्ट आएगा और हम लोग खुशी के मारे अनाउंस कर रहे होंगे एक एक बच्चे का नाम कि इस बच्चे का 99.5%, इस बच्चे का 98%, 95%, 95 से नीचे तो किसी बच्चे का रिजल्ट जा ही नहीं रहा है। ओ my God, it's a new record of the students of SNF। उसके बाद आपको वो फील होगा कि यार ये जो दो महीने हम लोगों ने जम के अपने आप को निचोड़ा है ना, आज उसका दिन है और आज हम अपने आप को सेलिब्रेट कर सकते हैं। तो अगर खुद को सेलिब्रेट करना चाहते हो, अगर चाहते हो कि आपके पेरेंट्स आपको सेलिब्रेट करें, आपके टीचर्स आपको सेलिब्रेट करें, तो बच्चों बस रगड़ दो अपने आप को, ग्राइंड कर दो। चलो मैं बताती हूँ आप लोगों को कैसे कैसे क्या क्या चीजें करनी है। ऑलरेडी uh, आप लोगों ने ashu sir का स्ट्रैटेजी वीडियो देख लिया होगा और आपको समझ में आ गया होगा कि science को हम किस तरह से लेके चलने वाले हैं। नाउ अगर स्पेसिफिकली मैं बायोलॉजी की बात करूं तो सबसे पहले जो मैं चीजें स्टार्ट करने जा रही हूँ या जो चीजें स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, अब देखो एक जो हमारा अभी फिलहाल सीरीज चल रहा है जिसमें हम पूरी theory, theory plus MCQs plus subjective plus plus क्या NCERT activities, NCERT activities plus plus क्या एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस, ये सारी चीजें जो हम लोग कर रहे हैं और ये आगे भी चलेगा, दिसंबर भर चलेगा। इससे तो आप लोगों का जो बेसिक बेसिक आ, समझ लो कि अंडरस्टैंडिंग है ना उस पर्टिकुलर चैप्टर को लेकर, उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को लेकर, वो क्लियर हो जाएगी। आप लोगों के बायोलॉजी में ना फाइव चैप्टर्स हैं। कौन कौन से? Life processes, control and coordination, how do organisms reproduce, heredity and our environment. Our environment भी मैं बायोलॉजी में ही इंक्लूड कर रही हूँ। तो पांच चैप्टर्स टोटल हो गए और हमारे पास दिन कितने बचे? लगभग लगभग दो महीने का टाइम बचा हुआ है। लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे कि दो महीने को हम फाइव में डिवाइड कर देंगे और इतने दिन से इतने दिन तक हम ये वाला चैप्टर पढ़ेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं करना। अब अब टाइम आ गया है कि मिक्स्ड पढ़ाई करनी है, मिक्स्ड रिविजन्स करने हैं। सो, दूसरी चीज ये है कि अब से रेगुलर बेसिस पर आप लोगों को बायोलॉजी कैप्सूल जो ऑन गोइंग सीरीज ऑलरेडी चल रही है, थोड़ा सा इधर इस बीच मैंने स्टॉप कर दिया था क्योंकि आप लोगों के ऑलरेडी लाइव सेशंस और इतने सारे लंबे लंबे मैराथन्स ऑलरेडी हो रहे थे, तो मैंने सोचा कि बायोलॉजी कैप्सूल में भी उतना रेलेवेंट ना हो, लेकिन अब फिर से मैं उसको रीस्टार्ट करूंगी, रिज्यूम करूंगी एंड रेगुलर बेसिस पर आप लोगों को कैप्सूल्स तो मिलती रहेगी, जिसके वजह से हर दिन आप लोगों को एक नया कॉन्सेप्ट, एक नया टॉपिक ऑलरेडी मन में प्रिपेयर होता रहेगा। वो छोटी छोटी पार्ट्स जो होंगे ना बायोलॉजी कैप्सूल के, छोटी छोटी जो दवाइयां मैं दूंगी ना आप लोगों को हर शाम, वो दवाइयाँ देखना इकट्ठे असर करेंगी और सीधा आप लोगों के exam टाइम में वो रिफ्लेक्ट करेंगे कि वो कितनी बढ़िया चीज़ थी, कितनी प्यारी चीज़ थी। तो बायोलॉजी कैप्सूल तो ऑलरेडी मैं स्टार्ट कर ही चुकी हूँ और अब से फिर से वो रिज्यूम हो ही जाएगा। थर्ड जो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है सैंपल पेपर्स। सैंपल पेपर्स जो आपके टीचर्स यानी कि हम लोग खुद डिजाइन करेंगे एंड ओसवाल गुरुकुल के बुक से भी उसका रेलेवेंस लेंगे। आपके पीवाईक्यूज, आपका पीवाईक्यू भी उसमें कवर होने वाला है सैंपल पेपर के बाद। तो एक, एक तरह से ना एक ओवरऑल जब पूरी तरह से, अब देखो अभिमन्यु महाभारत की लड़ाई क्यों, उसमें क्यों फंस गए थे और क्यों उनकी डेथ हुई थी, क्योंकि उनको ना उस चक्रव्यूह में एंटर करने का रास्ता पता था लेकिन एग्जिट कैसे करेंगे ये उन्हें नहीं पता था। हमें ओवरऑल सारी चीजें पता होंगी, हमें सब कुछ पता होगा, एंटर भी कैसे करना है और एग्जिट भी कैसे करना है, यानी कि शुरुआत कैसे करनी है और exam के दो घंटे पहले तक हमें एंट्री एग्जिट कैसे करनी है इस, इस पूरी तैयारी से, और फिर हमें एंटर करना है exam के अंदर। चलो तो पीवाईक्यूज हो जाएगा। ये वाला सेशन ऑलरेडी ऑन गोइंग है, चल रहा है। Biology capsule already on going है, अभी फिर से वो रिज्यूम होगा। सैंपल पेपर्स जनवरी के स्टार्टिंग से हम लोग फिर से सैंपल पेपर्स कराना शुरू कर देंगे। बड़ी बड़ी मैराथन्स होंगी, लाइव सेशंस होंगे, सब कुछ, ये सारी चीजें लाइव होगी except for biology. Biology capsule आपका रिकॉर्डेड सेशन के फॉर्म में होगा, क्योंकि 10 मिनट 15 मिनट का वो कैप्सूल होता है, तो उसके लिए लाइव आने की जरूरत नहीं है। ये बाकी सारी चीजें लाइव, लाइव, सब कुछ लाइव होगा। अब बच्चों ये तो हो गई एक ओवरऑल स्ट्रैटेजी कि किस तरह से हम आगे बढ़ेंगे। अब मैं आपको बताती हूँ कि जब exam आ रहा होगा ना, जैसे ट्वेंटी सिक्स फरवरी को से ट्वेंटी सिक्स को आपके प-, आपका इंग्लिश का पेपर है और सेकंड, सेकंड फेब को है आपका science का पेपर, जिसमें अगर आप लोगों ने ashu sir का वीडियो देखा होगा, उनकी स्ट्रैटेजी देखी होगी, तो उन्होंने ऑलरेडी मेंशन कर दिया है कि ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन उन, उन्हें केमिस्ट्री और फिजिक्स करानी है, जो कि पूरे पूरे दिन चलेगी। ट्वेंटी एट्थ को पूरा पूरा दिन आप लोगों का बायोलॉजी का सेशन होगा, जिसमें हम एक सेशन लेंगे, दो सेशंस होंगे टोटल, जिसमें एक सेशन आपकी कंप्लीट थ्योरी होगी, कंप्लीट थ्योरी, और दूसरा जो होगा वो होगा एमसीक्यूज प्लस सब्जेक्टिव, यानी कि आपका क्वेश्चन आंसर राउंड होगा। ये दो पार्ट में हम बायोलॉजी को टैकल करेंगे ट्वेंटी एट्थ को। ऐसा नहीं है कि उसके बाद बायोलॉजी पढ़नी नहीं है। ट्वेंटी नाइन्थ को बच्चों, इस बार तो हमारे पास एक दिन एक्स्ट्रा है, ट्वेंटी नाइन्थ को we are going to complete ये दोनों मिलाकर पूरी थ्योरी, पूरा पीवाईक्यू, सैंपल पेपर के कुछ क्वेश्चंस, एमसीक्यूज, एग्जाम्पलर, सब्जेक्टिव, सब कुछ, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन, सारी चीजें, सब कुछ इसमें इंक्लूड हो जाएगा। तो कंप्लीट रिवीजन हम लोग करेंगे ट्वेंटी नाइन्थ को, ट्वेंटी नाइन्थ को। फर्स्ट को, फर्स्ट को हम क्या करेंगे, जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो पास्ट ईयर्स में सबसे ज्यादा पूछे गए हैं, उसे हम लोग सबसे पहले टैकल करेंगे, उसे सबसे पहले हम लोग रिवाइज करेंगे। सो इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जहां से मोस्ट प्रोबेबिलिटी होगी exam में पूछने, पूछे जाने की, मोस्ट प्रोबेबिलिटी exam में पूछे जाने की जिस टॉपिक से है प्रोबेबिलिटी, वो हम लोग टैकल करेंगे। तो फर्स्ट हो गया और सेकंड को आपका exam है। पूरी पूरी कोशिश रहेगी मेरी भी कि ashu sir की तरह मैं भी आप लोगों को सुबह मॉर्निंग के टाइम में कुछ घंटे या फिर कुछ, कुछ भी टाइम आप लोगों को डेडिकेट कर सकूं और आप लोगों का रिवीजन थोड़ा बहुत बायोलॉजी का करवा दूं। लेकिन अगर वो नहीं भी हो पाता है तो फर्स्ट, फर्स्ट वो दिन होगा, फर्स्ट फरवरी वो दिन होगी जिस दिन मैं आप लोगों को बायोलॉजी का एक कतरा भी छूटने नहीं दूंगी, सब कुछ प्रिपेयर करवा दूंगी। तो ये था बच्चों हमारा बायोलॉजी का स्ट्रैटेजी और किस तरह से हम इसे, अ, ऑब्जर्व करने वाले हैं, इसे प्रैक्टिस करने वाले हैं अगले दो महीने के अंदर। तो आई होप फुल जोश के साथ आप लोग अब तैयार हो चुके होंगे। डू और डाई का सिचुएशन है, या तो करो या तो मरो। मरो मीन्स कि आपका या तो रिजल्ट खराब होगा या तो इतना अच्छा होगा कि आप सोच भी नहीं सकते होगे, आपके पेरेंट्स एक्सट्रीमली प्राउड फील करेंगे आप लोगों पर। तो आई होप कि जो डू वाला सिचुएशन है, जो आपको करना है और करने के बाद जो अच्छा वाला रिजल्ट पाना है, आपका फोकस पूरी तरह से उसी पर होगा। तो थैंक यू सो मच बच्चों। अब हम लोगों का टाइम आ चुका है to do it, to perform well and, uh, all the best, all the very best. तैयारी शुरू कर दीजिए and make your teachers and parents proud. Thank you so much.